की ओर से। साथ ही साथ देखिए, अब ऐसा करिए, आप अपना जो कंप्लीट डॉक्यूमेंट्स है काउंसलिंग के लिए तो अपना तैयार करवा लीजिए। आय प्रमाण पत्र है, जाति प्रमाण पत्र है, मूल निवास है, अगर किसी का अकाउंट नहीं खुला तो वो भी अपना जो है खुलवा लीजिए, क्योंकि result आने के बाद आपको इतना समय नहीं मिलेगा। अगर आप फिर आय प्रमाण पत्र या जाति प्रमाण पत्र बनवाते भी है तो लगभग उसमें जो प्रक्रिया होगी लगभग 10 से 15 दिन लग जाते हैं, तो आप अभी से कंप्लीट करके रखिए। इसके लिए मैंने वीडियो बनाया हुआ, तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वो बिल्कुल क्लियर वीडियो है, ए से जेड तक मैंने उसमें पूरी प्रक्रिया बताई है उसमें। इसके बाद देखिए यहाँ पे ये न्यूज़ है आपका, 5 सितंबर को आएगा B.Ed प्रवेश परीक्षा का result. अब इसके बाद देखिए यहाँ पे आगे बताया इसमें कि अपर मुख्य सचिव मोनिका गर्ग ने कहा कि परीक्षा केंद्रों के चयन से B.Ed बना नकलविहीन, यानी कि पहले क्या होता था, आ, सभी प्राइवेट कॉलेज जो भी होते थे उसमें भी सेंटर भेज दिए जाते हैं, लेकिन अब की बार नहीं हुआ, सरकारी और आपका एडेड कॉलेज में ही सेंटर बनाए गए, जिस वजह से नकल नहीं हो पाई अब की बार। इसके बाद देखिए यहाँ पे आगे बताया इसमें कि उन्होंने कहा कि 5 सितंबर को B.Ed प्रवेश परीक्षा का result घोषित किया जाएगा। मोनिका गर्ग ने बताया कि B.Ed प्रवेश परीक्षा के लिए चार लाख इकतीस हज़ार से अधिक अभ्यर्थियों ने पंजीकरण कराया था और इसी के साथ साथ लगभग सत्तर हज़ार स्टूडेंट ने जो है परीक्षा भी छोड़ी है। तो लगभग साढ़े तीन लाख के आसपास अभी कुल स्टूडेंट है और जो सीटें हैं आपकी वे कितनी है, दो लाख है। तो ये समझ लीजिए इसमें भी थोड़ा सा कंपटीशन होगा, तो जिसका भी रैंक अच्छा आएगा उनकी तो पहले ही काउंसलिंग हो जाएगी। तो अपना डॉक्यूमेंट्स जो है वो तैयार रखें बिल्कुल आप, क्योंकि काउंसलिंग के समय आपके बहुत सारे जो ज़रूरी डाक्यूमेंट्स हैं वो लगते हैं। उसके बाद आपकी रैंक के आधार पर ही आपकी काउंसलिंग और आपसे कॉलेज चॉइस मांगे जाएँगे कि आप कौन-कौन से कॉलेज चॉइस करते हैं, तब जाके आपको जो है गवर्नमेंट सीट मिलेगी। लेकिन पिछली बार ऐसा हुआ कि उनकी रैंक भी अच्छी थी, चार हज़ार या पाँच हज़ार थी, उनको सौ परसेंट गवर्नमेंट कॉलेज मिलता, लेकिन उनके क्या हुए कुछ डॉक्यूमेंट्स जो है वो तैयार नहीं होते, जिस वजह से उनकी जो देखिए मान लीजिए आपका जाति प्रमाण पत्र अगर वहाँ पे नहीं लगेगा, ठीक है, जो नया है या पुराना ही लगा दिया आपने, तो फिर वहाँ पे क्या होगा, आपकी जो मेरिट आएगी वो जनरल के आधार पे आएगी, ठीक है। और अदर स्टेट के तो ऑलरेडी जनरल में ही आपके काउंट हो गए उसमें, और साथ ही साथ आपका रिजर्वेशन होता है, गर्ल्स का अलग और बॉयज़ का अलग होता है। तो जो गर्ल्स में अगर अच्छे मार्क्स अगर आएँगे, आपकी अच्छी रैंक आएगी, तो आपको सौ परसेंट गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा आपका। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपने ये वीडियो ज़रूर देखा होगा और इसी के आधार पे ये पूरा डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया, इसको देख लीजिए। और इसमें मैंने पूरी प्रक्रिया बताई किस तरीके से जो है कॉलेज चॉइस किया जाता है और कितने कॉलेज चॉइस करते हैं उसमें। और साथ ही साथ देखिए आपकी जो रैंक आएगी ये आपकी आएगी स्टेट रैंक, दो रैंक होगी, एक आपकी कैटेगरी रैंक, एक आएगी आपकी स्टेट रैंक। स्टेट रैंक के आधार पर ही जो आपकी काउंसलिंग हुई, यानी कि पहले दिन मान लीजिए अगर आपकी रैंक आती है पाँच हज़ार या छः हज़ार आती है, दस हज़ार आती है या आठ हज़ार आती है, तो ये समझ लीजिए कि आपका गवर्नमेंट कॉलेज फिक्स है आपका। देखिए क्योंकि पहले आपको दो या तीन दिन दिए जाएँगे वो किसको दी जाएगी? जिसकी रैंक आएगी आपकी एक से लेके दस हज़ार रैंक जिसकी आएगी, उनकी सबसे पहले काउंसलिंग कराई जाएगी, उनको पहले गवर्नमेंट कॉलेज प्रोवाइड किया जाएगा। उसके बाद देखिए, अब इसमें भी कुछ ऐसा होगा, दो या तीन हज़ार स्टूडेंट ऐसे होंगे टॉपर जो कि गवर्नमेंट कॉलेज नहीं पसंद करते, वो प्राइवेट कॉलेज करते हैं, क्योंकि वो अदर कंपटीशन की जो भी तैयारी कर रहे होगे, इस वजह से वो नहीं लेंगे, तो आपकी इसमें सीटें बच जाएगी। तो इसके बाद जो आगे ये गवर्नमेंट जो सीट बचेगी आपकी एडेड कॉलेज में सीट बचेगी, ये आपकी लगभग जो अगली काउंसलिंग होगी उसमें आपकी दी जाएगी। दस हज़ार से लेके जिसकी बारह हज़ार रैंक है या तेरह हज़ार रैंक है स्टेट रैंक पूरे यूपी के अंदर, तो उसमें अगली काउंसलिंग में उनको मिलेगा। इसके बाद देखिए गवर्नमेंट सीटें हो जाएगी खाली, तो उसके बाद आपकी एक पूल काउंसलिंग होती है, उसमें कोई भी किसी भी गवर्नमेंट सॉरी किसी भी प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले सकता है चॉइस करके। तो दोस्तों मुझे आशा कि आप अपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स हैं, वो तैयार रखें। बिल्कुल आप result तक ना अभी तैयार करवा लें। अगर मान लीजिए आपका आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र तैयार नहीं है तो आज ही दे दीजिए, वो सात या आठ दिन के अंदर बन के आपका आ जाएगा इसमें।